लास्ट क्लास्ट में हम लोगों ने कही सारे प्रॉब्लम को सॉल्ब किया था और लास्ट में एक प्रॉब्लम आप लोगों के लिए छोड़ दिया था उमीद है आप लोगों ने किया होगा चलिए आपके साथ मिल करके हम फिर से उस को सॉल्ब करते हैं तो कोस्टन था कि नाइट्रोजन कंटेन इन अ सैंपल अफ यूरिया इस 42.5% बाइ मास वाट इस दा प्यूरिटी वाट इस प्रसेंट प्यूरिटी अफ यूरिया इन दे सैंपल ठीक है तो चलिए इस कोस्टन को सॉल्ब करने के लिए हम लोग यूरिया को एजूम कर लेते हैं ठीक है कंसीडर करते हैं कि यह सैंपल अफ यूरिया है ठीक है सैंपल अफ यूरिया परसेंट अफ नाइट्रोजन बाइ मास दे रखा है परसेंट अफ नाइट्रोजन बाइ मास परसेंट अफ नाइट्रोजन बाइ मास इक्वल तो 42.5 अगर हम 100 ग्राम यूरिया को कंसीडर कर लेते हैं तो जो 100 ग्राम में आएगा वही तो परसेंट होगा क्योंकि परसेंट तो आउट अफ हंडेड ही होता है ओके तो एज्यूम कर लेते हैं कि सैंपल क्या है हंडेड ग्राम का है लेट दे सैंपल भी हंडेड ग्राम सैंपल क्या है हंडेड ग्राम अगर हंडेड ग्राम में हम कैल्कुलेट कर ले तो वही यूरिया की परसेंट प्यूरिटी हो जाएगी अरे बोलो हां या कोई डाउट है चलो इतना तो जानते ही होंगे क्या आउट अफंडेड जो आएगा वह एक्चले है परसेंट ही होता है ठीक है तो परसेंट 42.5 था नाइट्रोजन का तो नाइट्रोजन का मास क्या होगा मास आफ नाइट्रोजन एक्वल टू 42.5 ग्राम जो परसेंट हंडेड ग्राम में वह ही नाइट्रोजन का ग्राम और जब वेट मालूम हो ही गया है तो इससे मोल में बदल दीजिए मोल्स अफ नाइट्रोजन इक्वल टू 42.5 बाइफ 14 यह हो गया मोल अब युडिया का फर्मूला तो आपको पता ही होगा एन-ईज-टू सियो एन-ईज-टू एक मोल युडिया में नाइट्रोजन के कितने अटम है या एक मोल युडिया में नाइट्रोजन के कितने मॉली क्यूल हो गए देखो, अगर हम मोल कंसिडर करते हैं तो उसके Constituent Particle भी उतना ही मोल्स होगा अगर हम molecules consider करते हैं तो उसके constraint particles भी molecules में ही होगा तो अगर हम consider कर लेते हैं या देखते हैं कि 1 mole यूडिया में 1 mole यूडिया में nitrogen के 2 moles है एक mole यूडिया में nitrogen के 2 moles है तो हम कह सकते हैं टू मॉल्स आफ एन प्रिजेंट इन वन मॉल आफ यूडिया अरे बोलो हां बिलकुल दो मॉल नाइट्रोजन एक मॉल यूडिया में होगा देखो जब मैं कहता हूं बोलो हां तो आपको यह बोलना है हां कि मैं आपके बात को सुनना हूं ठीक है ओके तो मॉल कितना है निट्रोजन का 42.5 तो वन मॉल आफ एन वन बाइट्व मॉल आफ यूडिया यूडिया यूट्री मेथोड इसार परेशान नहीं होना है ठीक है ।दो मॉल नाइट्रोजन एक मॉल यूडिया में था इसलिए एक लिए यूडिया नेट्रोजन एक बाते 205 यूडिया में है इसलिए 42.5 by 14 moles of urea is presenting 1 by 2 into 42.5 by 14 moles of urea ओके और जब moles मालूम होई गया है तो इसे mass में convert कर दीजी ओके तो mass of urea is mass of urea is 1 by 2 into 42.5 by 14 ये क्या था mole था और urea का molar mass 60 और calculate करते ही आपको mass of urea मालूम हो जाएगा और यही आपकी percent purity होगी ओके तो बहुत ही simple simple पर logical question मैंने deal किया आपके साथ मिलकर ओके इस सारे question को जो last lecture में हुआ है और आज जो हुआ इन सब को आपको थेयरी के तरह practice करना है इस पर ठीक है और इसमें जो जो steps follow किये गए उससे steps को आप हमेसे याद रखेंगे और moles के problem, mass, volume, electron, fundamental particles से related कोई भी problem आसानी से solve किया जा सकता है ओके अगर कह दिया जाए कि 100 gram of caco3 is taken 100 gram of caco3 is taken 100 gram of caco3 is taken लिया गया है ठीक है तो कितना mole लिया गया है बताइए जस्त मैं revision के लिए पूछ रहा हूं अधरवाई यह कोई topic नहीं है जस्त मैं recall करा रहा हूं आपको 100 gram of caco3 is one mole of one mole of caco3 that means mole equal to one वह भी mole किसका caco3 का अगर gram molecules of caco3 पूछा जाए तो old definition को स्याद आया gram molecules also related to moles gram molecule equal to one gram molecule of caco3 also equal to one अगर आपसे पुछा जाए यह gram atom of ca gram atom of ca in caco3 तो एक molecule imagine किजिए एक molecule में caco3 पर ca का atom एक होगा gram atom of ca equal to one a gram atom of oxygen equal to three gram atom of oxygen equal to three यह कोई थेयरी नहीं है जस्त मैं पीछे का recall करा रहा हूं आपको ठीक है अगर एक है चलिए अपने टॉपिक को आगे बढ़ाते हैं नेक्स टॉपिक हमारे पास है लॉफ केमिकल कंबिनेशन ठीक है बहुत इंट्रेस्टिंग टॉपिक लोवर क्लास में हम लोग ने इसे सीखा है इसे परहा है ठीक है एक बार्वाद आपको ठीक है एक पर क्किक रिविजन लेते हैं इसका लोव आफ टैमिकल अ कंबिनेशन अ लोव केमिकल कंबिनेशन में कई सारे लव है इसमें फॉस्ट लॉफ law of mass conservation law of mass conservation law of mass conservation states that the initial mass of the reactant law of mass action states that the initial mass of the reactant taken always remains constant throughout the reaction ok it states that the mass of reactant the mass of reactant the mass of reactant has been taken always remain constant always remain constant always remain constant throughout the reaction throughout the reaction throughout the reaction thief the reaction the reaction the reaction मास घटता जाएगा और प्रोड़क्ट का मास बढ़ता जाएगा ठीक है कोई भी केमिकल रियक्षन में एक रियक्टेंट होगा जो फाइनली प्रोड़क्ट में कनवर्ट हो जाएगा ठीक है किसी कंटेनर में अगर रियक्षन चल ला है रियक्टेंट से प्रोड़क्ट की तरफ तो टाइम के साथ साथ रियक्टेंट खतम होगा अब प्रोड़क्ट का अमाउंट बढ़ता जाएगा ओके रियक्टेंट क्या होगा डिक्रीज कर जाएगा अब product क्या हो जाएगा increase कर जाएगा add time passes ओके सपोज एक reaction चल ला हो carbon और oxygen के बीच carbon plus oxygen gives carbon dioxide अगर initially carbon का mass 6 gram हो और oxygen का mass 16 gram हो तो हम यह कह सकते हैं कि जब reaction खत्म होगा तो उस वक्त carbon dioxide के amount 6 plus 16 22 gram होगा 22 gram होगा बिना कोई chemistry जाने law of conservation of mass लगा सकते हैं बिना कोई extra knowledge के हम लोग यह बताए सकते हैं कि जैसे ही reaction खत्म होगा वो सारा का सारा mass जो reactant में था वो product में बदल जाएगा ठीक है इसे ही हम कहते हैं mass conservation आप किसी भी reaction को start कीजिए reaction start होते वक्त जो amount रहेगा reaction के middle में भी वही amount रहेगा और reaction जब finally खत्म हो जाए तो वही amount रहेगा ओके suppose कोई metal H2SO4 से react करता है और हमें metal sulfate बनाता है metal sulfate बनाता है metal sulfate बनाता है अगर initially मेटल का amount अलफा ग्राम हो और metal sulfate बीटा ग्राम हो metal sulfate बीटा ग्राम हो तो हम यह आसानी से कह सकते हैं कि sulfate N का mass बीटा माइनस अलफा होगा बोलिए mass of sulfate equal to बीटा माइनस अलफा ग्राम क्या कोई problem है चले ऐसा सोचते है जो mass metal का लिया गया था reaction खत्म होने पर वो पुरा का पुरा खत्म होगा ठेक है और धीरे धीरे वो सारा mass product में shift कर जाएगा लेकिन product में तो sulfate भी आ गिया है अट टोटल metal sulfate का mass हमें बीटा ग्राम दे रखा है उस total metal sulfate में metal तो अलफा ग्राम ही होगा क्योंकि initially अलफा ग्राम ही हम लोग लिए थे इसलिए sulfate का mass हो जाएगा बीटा माइनस अलफा ग्राम ओके law of conservation of mass हमें इतना ही बताता है कि एक बार reaction स्टार्ट हो गए तो reactant का mass समय के साथ साथ कम होता जाएगा और product का mass समय के साथ बढ़ता जाएगा ओके second law law of definite composition law of definite composition law of definite composition क्या है बताएगे law of definite composition states the chemical compound always had definite composition always have definite composition irrespective इर्रिस्पेक्टिव आप दा सोर्स आप कमपाउंट बाइ वीच इट इस पिरिपेर्ड बाइ वीच इट इस प्रिपेर्ड सिंपल मीनिंग सपोज आप H2 लेते हैं वो H2 आप कहीं से भी ले ले कहीं से भी ले ले किसे रियक्शन के द्वारा आप बना ले उस H2O का जो कमपोजिशन होगा हाइडोजन और ऑक्सिजन का वो फिक्स रहेगा वो बदलने वाला नहीं है ठीक है? सिंपली लाओ आफ डेफिनिट प्रपोश्चन आप लेफिनिट कंपोजिशन अपरी und यहाद मैं अफिन कंपोजिशन और दीक कंपोजिशन आफिन अट कंपोजिशन always have definite composition always have definite composition irrespective of the source source from which from which it is prepared अब किसी भी compound को कहीं से भी ले ले किसी reaction से बना ले या कहीं से भी ला ले उसके composition में changes नहीं आएंगे उसका composition fix होता है suppose हमारे पास water है यह water अब कहीं से भी ला ले किसी भी जगह से ला ले चाहे वो rain water हो चाहे pond water हो ocean water हो या rain water हो या किसी experiment में आपने बनाया है chemical reaction के थुरू बनाया है उस water का composition हमेशा fix रहेगा ओके अब कहीं से भी इस वाटर को ले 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 वाटर में हाइड्रोजन दो गराम होगा क्योंकि hydrogen का atomic weight 1 और इसका index है 2 that means 2 into 1 2 और oxygen हो गया 8 अगर हम इसका ratio देखे तो 2 is sorry oxygen हो गया 16 और इसका ratio देखे तो 2 is to 16 that means 1 is to 8 water का composition 1 is to 8 fix है यह बदलने वाला नहीं है कि अगे बहुत पुराने जमाने का लौव है जबके मैं इस टेवलब कर रहा था तो यह लौब ही उसी वक्त आये थे ठीक है नेक्स्ट लौ लौ अफ मल्टिपल प्रोपोर्श्चन लौ अफ मल्टिपल प्रोपोर्श्चन लौ अफ मल्टिपल प्रोपोर्श्चन law of multiple proportion law of multiple proportion states that if two elements combine to form two different compound if two elements combine to form two different compounds then the different masses of one element then the different masses of one element which combined with the fixed mass of the other always bears a simple ratio okay? note karte hai if two elements if two elements if two elements combine to form two different two different compound then and the different masses of different different masses of one element different masses of one element which combine with the fixed mass which combine with the fixed mass of the other of the other always bear a simple ratio simple ratio simple ratio okay? چلیں देखते हैं एक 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 गजाम्पल के साथ के नाइट्रोजन और और अक्सीजन combine होकर एक compound बनाता है NO और एक compound बनाता है NO2 ठीक है यहाँ पर नाइट्रोजन यहाँ पर नाइट्रोजन 14 ग्राम है 14 ग्राम एन और यहाँ पर नाइट्रोजन 14 ग्राम ही है लेकिन यहाँ पर oxygen 16 gram है और यहाँ oxygen 32 gram है अगर हम एक का mass fix कर देते हैं एक का mass fix कर देते हैं तो दूसरे का mass एक simple ratio में होगा that means 16 by 32 equal to 1 is to 2 that means simple ratio यही है law of multiple proportion ओके चलिए एक question देते हैं आपको two oxides of sulfur two oxides of sulfur contain 50 percent 50 percent and 40 percent and 40 percent sulfur by mass sulfur by mass prove that the given information prove that the given information prove that the given information is accordance to एकॉर्डेंस टू लॉव अफ मल्टिपल प्रोपोर्शन लॉव अफ मल्टिपल प्रोपोर्शन चली कुस्टन को पर ये आराम से बनाईए विडियो को पॉस कीजिए अटेम्ट कीजिए अगर आप दिमाग नहीं लगाएंगे अपने ब्रेन का इस्तमाल नहीं करेंगे और मेरा इंतजार करते रहेंगे कि सर बनाएंगे और साथ साथ हम लग पीछे कॉपी कर लेंगे तो ऐसे कुछ फाइदा होने वाला है नहीं ओके यह एक उनलाइन प्लेटफॉर्म है और उनलाइन प्लेटफॉर्म को बिल्कुल क्लास्रूम की तरह पर है ठीक है जब हम कहा है वीडियो पॉस किजिए अटेम्ट लिजिए तो आपको वीडियो पॉस करना है अटेम्ट लेना है ठीक है ऐशा नो हो कि हम बोले अटेंब करने के लिए और वीडियो small करके डेखने के चक्कर हम थैक։ तो ऐसे कुछ खाश पाक्राइद नहीं होगा थैक इस हम एक दो बार और या 10 बार ho हो सकता है कि बोलेंगे क्या वीडियो पॉस कीजिए वीडियो पॉस कीजिए उसके बात क्या है वक्त के साथ सा से लिवस खतम करना है ठीक है और वो हो जाएगा ओके चली सब्सक्राइब यह ऑक्साइड वन है और यह ऑक्साइड टू है दो अक्साइड है इसमें दोनों को 50% कहा था 50% सल्फर तो सल्फर कितना है 50% डैट मिन्स 50 ग्राम तो ऑक्सिजन कितना होगा यह भी 50 ग्राम और दूसरी अक्साइड में कहा था कि सल्फर 40% है डैट मिन्स अफ़र 40 ग्राम और ऑक्सिजन 60 ग्राम ठीक है अब देखिए फर्स्ट अक्साइड में कि एक ग्राम ऑक्सिजन एक ग्राम सल्फर से ही कम्बाइन होगा ठीक है ऑक्साइड फर्स्ट के लिए औक्साइड फर्स्ट के लिए एक ग्राम ओक्सिजन कम्बाइन विद वन ग्राम ओफ सल्फर यह हमारा क्या हो गया? फिक्स्ट हो गया तो पता किजिए कि दूसरा एटम क्या सिंपल रेशियो में है? अगर होगा तो लॉफ मल्टिपल प्रपोर्शन को वैलिट करेगा ठीक है? सेकंड ओक्साइड ओक्साइड सेकंड वन ग्राम ओक्सिजन कम्बाइन विद कम्बाइन विद 40 बाइस 60 ग्राम ओफ सल्फर ठीक है? 40 बाइस 60 दाट मेंस 2 इस 2 तू 3 2 इस 2 तू 3 अगर रेशियो लिया जाए सल्फर एटम का तो पहले ओक्साइड में रेशियो कितना था? पहले ओक्साइड का 1 और दूसरे का 2 बाइ 3 डाट मेंस 3 इस 2 2 इस इस सिम्पल रेशियो यह ओक्साइड फर्स्ट के लिए यह ओक्साइड सेकेंड के लिए ओक्साइड फर्स्ट में सल्फर एटम और अक्साइड सेकेंड में सल्फर एटम इन दोनों का रेशियो 3 इस तू 2 3 इस तू 2 आने से यह पता चला कि यह सल्फर का दोनों अक्साइड लॉफ मल्टिपल प्रोपोर्शन को वैलिट करता है ओके नेक्स क्लास में हम एक दो लॉफ और देखेंगे जो बेसिक लॉफ है ठीक है और इसी बेसिक लॉफ पर मॉल कंसेप्ट आगे फांडेशन बनाता हुआ निकल जाएगा ओके तो कॉशन को प्रैक्टिस के जिए मिलते हैं नेक्स क्लास में तब तक लिए बाई बाई